पिर आप सभी लोग भी अपने ब्लॉग, अपनी वेबसाइट की मदद से महीने का 500 से 1000 डोलर की अर्णिंग करना चाहते हो तो इसके लिए आप सभी लोग को सही वे में कीवर्ड रिसर्च करना काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट है इस वीडियो में आप सभी लोग को वही बताने वाला हूँ कि आप सभी लोग एक राइट वे में कीवर्ड रिसर्च कैसे कर सकते हो जिससे कि आपका ब्लॉग आपकी वेबसाइट विदिन वन मन्त अच्छा खासा रंग कर जाएगा और आपकी साइट पर एक गूड अमाउंट में ट्राफिक भी आना इस्टाट हो जाएगा इसको मॉनिटाइज करके आप सभी लोग अच्छे खासी अर्निंग कर पाऊगे तो इस वीडियो को आप सभी लोग अंत दक देखें पूरा देखें आप सभी लोगों का आज की एक ब्रैंड न्यूव वीडियो में आज के समय में जो भी यूजर नहीं ब्लॉगिंग में आते हैं उनका पहला मोटीव यही रहता है कि बाई एक्जांपल बताता हूं अभी आप से लोग एक स्क्रीन शोट ले सकते हैं हमारे एक सब्सक्राइ ले लिया लेकिन बाइन ना तो कोई कीवर्ड रिसर्च करें दो तीन महीने सिर्फ और सिर्फ अपने अप्रोल लेने में निकाल दिये तो इससे अभी आप सभी लोग देख सकते हो पर डे का एक डोलर भी नहीं बन रहा है क्योंकि साइट पर बिल्कुल भी ट्राफिक नही करते हैं तो वो यहीं करते हैं कि आपकी साइट पर ट्राफिक होना चाहिए वोगर आपकी साइट पर बड़या ट्राफिक है जो कॉंटेंट डाल रखा है वो भी आपने खुद ही डाल रखा है इसी लिए आप सभी लोग को गूगल एटसंस का अप्रूवल मिल जाएगा व कोई भी पेड टूल नहीं है कुछ ऐसे चीज़े बताऊंगा जो कि आप सभी लोग के लिए काफी ज़्यदा इंपोर्डेंट है और उनको अगर आप सभी लोग यूज करोगे इसी लिए आप सभी लोग अपनी साइट को ग्रोवाब आप आओगे आपके जितने भी सभी लोग को टाइम टाइम मिलती रहेगी लोग को कीवर्ड रिसर्च करने से पहले मैं आप सभी लोग को थोड़ा बहुत एक्ष्ट्रा घ्यान देते था हूं जो कि आप सभी लोग के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होगा तो बहुत होते हैं दो तरीके के सबसे पहला वाला होता है वह घौता है शो टेल की वर्ट जिन मैं तीन से कमशन इसे के नहीं होता है इस आप सभी लोग को लॉंग टेल कीवर्स का यूज करना है जिससे कि आपके जो आर्टिकल्स है वो वह इजी ली गूगल की टॉप पोजिशन पर रैंक कर जाए और वहां चाहिए थोड़ा थोड़ा ट्राफिक आपकी साइट पर आता रहेगा और अगर आप सभी लोग शौट को आप मोनिटाइज करके अच्छा कासा पैसा भी कमा पाऊगे लेकिन पहले एड्सेंस के पीछे भागोगे तो भाई साइट भी ग्रो नहीं होगी कि जब हम एड्स लगाते तो भाई हमारी जो साइट की स्पीड होती है वो भी कम हो जाती है आपको लॉंग टेल कीवर्ड रिसर्ज आप करोगे और जो आपको कीवर्ड मिलेंगे उनका यूज करके इजीली आप सभी लोग गूगल की टॉप पोजिशन पर रैंक कर पाऊगे तो सबसे पहला जो टूल है वो है गूगल ओटो सजेश्ट और सेकंड जो टूल है वो है गूगल कीवर्ड प्लानर ठी यह दोनों टूल इनफ है किसी भी कीवर्ड रिसर्ज करने के लिए और मैं भी ज़्यादे तर इनी टूल का यूज करता हूँ क्योंकि यह सबसे बढ़िया है ठीक है तो सबसे पहले आप सभी लोग को जिस भी टॉपिक पर आप आर्टिकल लिखना चाते है उसके लिए जाता है तो मुझे यहाँ पर मान लो सबस आर्टिकल लिखना है इंस्टाग्राम फॉलोवर्ड के उपर तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टाइप कर दूंगा इंस्टाग्राम फॉलोवर ठीक है इंस्टाग्राम फॉलोवर जैसे मैं टाइप करूंगा और टाइप करने के ब पर मतलब search result है और दूसरे जिसने बहुत सारे keywords बता दिये जिसे free Instagram followers जिस पर 100k से 1 million तक यहाँ पर traffic है ठीक है तो यहाँ पर हमें मिल जाते हैं बहुत सारे keywords जिनका भी हम directly use कर सकते हैं तो guys यहाँ पर अब long tail keyword को find करने के दो method है सबसे पहला method कि Google ने जो यह हमें यहाँ पर keyword क ideas दी हैं यहाँ से हम कोई long tail keyword को उठा ले या फिर हम Google auto suggest tool का use करके manually यहाँ पर long tail keywords find करें तो दोनों method को use कर सकते हैं और दोनों method को मैं आप सभी लोग को भी explain करूंगा तो video पूरा देखना है तो सबसे पहले मैं आप सभी लोग को यहाँ से idea बता देता हूं कि यहाँ से आपर जो है 100K तक traffic है ठीक है तो यह भी एक अच्छा keyword है इसको भी आप use कर सकते हो लेकिन अब भी अगर आप हमारी site new है तो इस keyword पर भी हम अगर जाएंगे तो यहाँ पर भी हमें कुछ ना कुछ backlinks बनाने पड़ेंगे तभी हम हमारी site के page post जो है उसको यहाँ पर top position पर बढ़िया बात है तो यहाँ पर जैसे मैं आता हूं तो जैसे यह एक के से 10K तक वाला keyword है यह देख सकते हो pre Instagram follower app ठीक है अब यह मेरे को लग रहा है बढ़िया है आपको अपने हिसाब से इसको देखना है कि इस keyword पर आप work कर पाऊगे या नहीं कर पाऊगे तो अगर मैं Instagram क according देखो Instagram followers के according तो यह जो keywords है अगर मेरी site नहीं है और इस keyword पर मैं अगर work करूँगा तो easily मेरा जो article है वो top positional पर rank कर जाएगा लेकिन keyword लेते ही उस पर article डालने से नहीं करेगा इस पर थोड़ा बहुत आप सरी लोग को और research करना होगा और वो क्या करना है तो इसको करना है copy और copy करने के बाद आप सभी लोग को आजाना है Google पर और इस keyword को एक बार search कर लेना है और यहाँ पर जितनी भी website आती है उनको थोड़ा बहुत analyze आप सभी लोग को कर लेना है कि कौन-कौन सी website यहाँ पर rank कर लिए तो आप सभी लोग देख से लिए तो एक हिसाफ से देखो क तो इस keyword पर rank करने में भी थोड़ी तकलीप आईगी तो अब यहाँ पर हमें हमारा main keyword तो मिल चुगा है लेकिन इस keyword को हमें अब थोड़ा बहुत और long tail keyword में convert करना है तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि आपको Google auto suggest का use करना है तो यह Google हमें देख सकते हो automatically auto यहाँ पर यहाँ पर मतलब यह समझना है कि आप जो content डाल रहे हो वह हिंदी में डाल रहे हो या English में डाल रहे हो अगर English में डालोगे तो थोड़ा सा वहाँ पर आपको competition हादा मिलेगा और अगर आप सभी लोग हिंदी में content डालोगे तो आपको competition कम मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर दे एक-दो backlink भी बिना लोगे, तो इस keyword पर आप सभी लोग rank कर जाओगे, लेकिन अगर आप सभी लोग backlink नहीं बिनाना चाले, तो इसको आप और चो है long tail keyword में convert कर सकते हो, जैसे यहाँ पर 2020 लिखा हमने, तो 2020 से पहले यहाँ पर हम, अगर आप हिंदी में लिख रहो हो, मैंने कहा था, हिंदी में लिखोगे, तो जल्दी rank करोगे, तो free instagram follower app, इन हिंदी, बहुत सारी users करते हैं, और इन हिंदी करने के बाद, यहाँ पर 2020 हम कर सकते हैं, तो अब जब हमारा keywords है, उस पर results आप सभी लोग देख सकते हो, और भी दर दर down हो गए, और top position पर आप सभी लोग बना लोगे, जो कि काफी जाएदा easy है, तो यहाँ पर आसानी से rank करके, अच्छा कासा traffic आपकी site पर आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो, यह जो हिंदी वाला यहाँ पर post है, वह बहुत rank कर रहा है, ठीक है, तो इस way में आप सभी लोग ये इसका use करके, Google auto suggest का, अपने keyword क long tail में convert कर सकते हो, तो यह keyword आप सभी लोग को मिल गया, अब keyword मिलने के बाद, आप सभी लोग को यहाँ पर एक सही way में article लिखना जरूरी है, क्योंकि सही way में अगर आप सभी लोग article में keyword का placement नहीं करोगे, तो Google के जो crawler आएंगे भई, उन्हें वो पता ही नहीं चल हो कि article में सही way में keyword placement कैसे करते हैं, तो यह तो बात रही कि हम Google keyword planner से keywords को उठा का, उसको थोड़ा सा auto suggest करके, यानि कि कुछ extra चीज़े use करके, उसको long tail में convert कर सकते हैं, लेकिन अब बात रही कि हम direct Google यहाँ पर auto suggest tool है, इसी का use करके हम हमारे मितलब जो short tail keyword होता है, उससे long tail कै कैसे करेंगे, तो यहाँ पर चलिए वो भी तरीका मैं आप सभी लोग को समझा देता हूं, जैसे यहाँ से मैं ले ले लेता हूं Instagram followers, और Instagram followers लेने के बाद Instagram followers को कर देता हूं search एक बार Google में, तो यहाँ पर देख सो तो यह काफी ज़्यादा high मतलब जो है competition वाला keyword है, तो इस करना होगा, जिसे मैं यहाँ पर कर देता हूं, free लगा देता हूं, ठीक है, तो Instagram followers free, then एक और space दूँगा, तो यहाँ पर और भी बहुत सारे Google हमें auto suggest देदेगा, ठीक है, अब free के आगे मैं यहाँ पर जिसे वायान देता हूं, online लगा देता हूं, और online लगाने के बाद एक और space दबोंगा, तो Google हमें और दूसरे बहुत सारे keyword suggest कर देगा, अब online के आगे मैं वापिस 2020 लगोंगा, एक बार वापिस space दूँगा, तो Google हमें और भी बता देगा, अब इसके आगे कोई भी long tail keyword नहीं बन रहा है, तो यहाँ पर देख सकते हूं, हमारा एक long tail keyword तयार है, और भी इसको comment search करेंगे, तो यहाँ पर आप सभी लोग को काफी ज़यदा कम results मिलेंगे, और काफी ज़यदा यहाँ पर चोटी-चोटी sites मिलेंगी, तो इस तरीके से Google auto suggest tool का use करके भी आप सभी लोग यहाँ पर long tail keyword find कर सकते हो, और उनको article में लिखकर, article में implement करके, अपनी site के articles को grow करवा सकते हो, और रैंक करवा सकते हो, और चाहो तो इसको और भी ज़यदा आप long कर सकते हो, जिससे भई हलका pull का traffic कम होगा, लेकिन at last आपका जो article है, वो Google के top position पर रैंक करेगा, तो एक keyword जिस पर 1 million का traffic है, और उसको आपने long tail में convert करके, उसके 5 word कर दिये, तो 1 million से आप सभी लोग को 1000-2000 का traffic आ ही जाएगा, ठीक है, तो 100% fix है और इससे भी ज़्यदा आ जाएगा, 10,000 तक का traffic easily आ जाएगा, तो इस हिसाब से अगिल आप सभी लोग देख सकते हो, अगर आप 25-50 article लिख देते हो, तो अच्छा कासा traffic आपकी site में 2-3 महीने में आने लग आएगा, तो इस तरीके से आप सभी लोग perfectly keyword research कर सकते हो, अपने किसी भी article के लिए, तो I hope कि आप सभी लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक like करके ही जाना, और चैनल पर नहीं विज करके ही जाना सारा लग से विजदा कर hasnyal सैंक्षा मेशा होगा हो थिए, आएगा होगा हो इसार अथ चक्छा कर सकते हो बार नहीं वीडियो को कि दो स्पा हो है और रंचा येज़ियो अच्छा लोगा हो येज़ि लोगा होगा है वीडियो।